हमीरपुर जिला में किसी प्रकार का कर्फ्यू नहीं लगाया गया है और केवल मात्र भीड़ कम करने के उद्देश्य से ही हमीरपुर में नई नोटिफिकेशन जारी की गई है। कोरोना संक्रमण के मामलों में वृद्धि को देखते हुए जिलाधीश देबश्वेता बनिक ने आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत विशेष आदेश जारी किए हैं। आदेशों के अनुसार जिला में अब सभी दुकानें केवल सुबह छह बजे से शाम छह बजे तक ही खोली जा सकेंगी। मेडिकल और दवाइयों की दुकानें, होटल, रेस्तरां और ढाबों पर ये आदेश लागू नहीं होगा। होटल, रेस्तरां और ढाबे रात 10 बजे तक खुले रखे जा सकते हैं। इसके साथ ही मुख्य चिकित्सा अधिकारी सभी होटल, रेस्तरां, ढाबों, सैलूनों और हेयर कटिंग की दुकानों में काम करने वाले लोगों के हर सप्ताह कोरोना टेस्टिंग सुनिश्चित करेंगे। अन्य राज्यों, विशेषकर कोरोना प्रभावित शहरों से आने वाले लोगों को संबंधित पंचायतों के पदाधिकारियों या स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों अथवा संबंधित एसडीएम को सूचित करना होगा। मुख्य चिकित्सा अधिकारी बाहर से आने वाले इन लोगों की सैंपलिंग सुनिश्चित करेंगे। प्रतिदिन होने वाली सैंपलिंग में इन लोगों की कम से कम 25 प्रतिशत संख्या होनी चाहिए। उपायुक्त हमीरपुर देबश्वेता बनिक ने बताया कि सैलून, बार्बर शॉप और होटल ढाबों के कर्मचारियों के भी साप्ताहिक टेस्टिंग की जाएगी और इसके लिए बाकायदा सीएमओ के द्वारा इस पर पूरी नजर रखी जाएगी। उन्होंने बताया कि दुकानों को बंद करने का समय निर्धारित किया गया है और दुकानदार भी इसी समय के अनुसार दुकानों में अपनी दिनचर्या को निपटाएँ।
हमीरपुर के लिए स्पेसिफिकली हमने कुछ और दो चार ऑर्डर्स जो जारी किए हैं वो ये हैं कि शाम को छः बजे तक ही जो है मार्केट्स और शॉप्स जो हैं वो खुली रह सकती हैं। शाम को छः बजे के बाद शॉप्स नहीं खुली रहेंगी। कर्फ्यू कोई नहीं लगा हुआ है, कोई लॉकडाउन या कर्फ्यू नहीं है। ये सिर्फ भीड़ को नियंत्रित करने के लिए जो है हमने ये कदम उठाया है कि दुकानें छः बजे के बाद बंद हो जाएँगी। इनमें दवाइयों की केमिस्ट की दुकानें हैं, वो इस इस आदेश के अंतर्गत नहीं आती, वो खुली रह सकती हैं। कई सारी केमिस्ट की शॉप्स तो 24 घंटे खुली रहती हैं, वो खुली रह सकती हैं क्योंकि उसकी इमरजेंसी कभी भी किसी को पड़ सकती है। इसके अलावा होटल्स, रेस्टोरेंट्स, ढाबास या ईटरीज जो हैं वो रात को 10 बजे तक खुली रह सकती हैं कि इन केस कोई खाना ऑर्डर करना चाहे या इस तरह से कुछ ज़रूरत पड़े तो वो रात को 10 बजे तक खुली रह सकती हैं। इसके अलावा होटल्स, रेस्टोरेंट्स में जहां बैठ के खाने का आयोजन है वहां पे बैठ के उस रेस्टोरेंट के अंदर बैठ के खाना जो है वो नहीं सर्व किया जाएगा। रेस्टोरेंट्स, ढाबे खुले रह सकते हैं लेकिन सिर्फ टेक अवे और या होम डिलीवरी के लिए ही। ये आदेश जो है वो नेशनल हाईवेज के ऊपर जहां बसेस ऑपरेट करती हैं या गुड एसेंशियल कमोडिटीज़ के गाड़ियां जो हैं वो आती जाती हैं, जहां पे उन यात्रियों के लिए या बस ऑपरेटर्स के लिए खाना जो है उन ढाबों में खाते हैं, उनके लिए आदेश जारी नहीं है, उनके लिए आदेश लागू नहीं है।
जो सैलून्स, बार्बर शॉप्स हैं और जो होटल्स रेस्टोरेंट्स हैं जहाँ पे खाना बनाने वाले या सर्व करने वाले, उनके लिए भी हमने सीएमओ हमीरपुर को आदेश दिए हैं कि वीकली उन सारे सर्विस प्रोवाइडर्स की टेस्टिंग ज़रूर करवाएँ, क्योंकि यूजुअली हम जब सार्वजनिक स्थलों पे जाते हैं तो सबसे ज़्यादा एक्सपोजर इन्हीं लोगों से हमको हो सकता है या हमसे उन लोगों को हो सकता है, क्योंकि थोड़े लंबे समय के लिए जो है कस्टमर्स इन जगहों पे रुकते हैं और कई बार हमने देखा है कि प्रैक्टिकली जो कोविड प्रोटोकॉल्स का भी उल्लंघन काफ़ी हद तक होता है यहाँ पे। तो सभी से अनुरोध है कि इस हेल्थ डिपार्टमेंट के जो टीम्स हैं उनका भरपूर सहयोग करें। अभी के नॉलेज के लिए मैं दोबारा कहना चाहती हूँ कि कोई भी कर्फ्यू या लॉकडाउन जो है वो हमीरपुर ज़िले में नहीं लगाया गया है। सिर्फ दुकानों को बंद करने का एक समय जो है वो निर्धारित किया गया है ताकि अनावश्यक रूप से जो है जब ज़रूरत नहीं है ऐसे ही घूमने और भीड़ करने वाले जो हैं क्षेत्र में हम थोड़ा भीड़ पे रोक लगा सकें।
उपायुक्त हमीरपुर ने बताया कि जो भी व्यक्ति हाई लोड एरिया से हमीरपुर पहुँच रहा है, ऐसे लोगों के लिए निर्देश जारी किए हैं कि वे अपने आने की सूचना तुरंत निकटवर्ती एसडीएम, बीडीओ या संबंधित क्षेत्र के अधिकारी को देंगे। उन्होंने कहा कि इसके बाद ऐसे लोगों के रैंडम सैंपल लिए जाएँगे ताकि संक्रमण के खतरे से बचा जा सके। साथ ही उन्होंने कहा कि बाहरी लोग अपने आप को घरों में ही सीमित रखें और किसी भी भीड़-भाड़ या अन्य कार्यक्रमों में हिस्सा न लें।
हमने अपने हमीरपुर ज़िले के लिए एक जो ऑर्डर्स अभी हाल ही में किए हैं उसमें हमने जो खुद जो लोग हमीरपुर के हैं या हमीरपुर से किसी कारण में कारणवश हमीरपुर में आ रहे हैं उनसे ये गुजारिश की है कि आप लोग आते ही अपने लोकल जो पंचायत है या अर्बन लोकल बॉडी है या एसडीएम है या बीएमओ है या लोकल अधिकारी कोई भी आपको अपने आप संपर्क कर, कर पाते हैं तो उनको तुरंत अपने आने की जो है सूचना बस दीजिए। हमने कोई आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस ऐसे नहीं लगाए हैं कि आपको खुद ही टेस्ट करके नेसेसरीली आना है। आप जहाँ तक संभव हो अपने आप को जो है थोड़ा भीड़ भाड़ से दूर रखें ताकि आ, हम लोग जो है सीएमओ के माध्यम से रैंडम टेस्टिंग करवा पाएँ ऐसे रिटर्नीज के ऊपर जो लोग बाहर से आए हैं और कहीं ना कहीं हमारा थोड़ा चेक हो पाए कि अगर जो बाहर से आ रहे हैं उनमें कहीं संक्रमण जो है वो लेके तो नहीं आए हैं। तो इसलिए सभी से गुजारिश है जो खुद आ रहे हैं वो अपने आप स्वयं ही इसकी सूचना जो है कंसर्न अधिकारियों को दें। हाल ही में बार बार जो है माननीय मुख्यमंत्री महोदय द्वारा और सरकार द्वारा जो निर्देश दिए जा रहे हैं कि लोकल लेवल पे जो है कार्यक्रमों के बारे में, बाहर से आने वाले लोगों के बारे में, टेस्टिंग के सहयोग के लिए, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के लिए हमारे जो पंचायती राज संस्थाएँ हैं, प्रधान हैं, जिला परिषद मेंबर्स हैं, बीडीसी मेंबर्स हैं, इनका सहयोग जो है वो बहुत आवश्यक है। हम बार बार जो है हमारे पंचायती राज संस्थाओं से आह्वान भी कर रहे हैं और काफ़ी जो है जगहों पे पंचायत काफ़ी अहम भूमिका निभा रहे हैं हमारी इस सारी जो है कोविड के मानकों के बारे में। इसीलिए जो इसी के चलते हमने एक डेली एक वीकली जो है रिपोर्टिंग फॉर्मेट जो है वो हर पंचायत प्रधान के लिए बनाया है, जो कि हमने ऑलरेडी जो है ब्लॉक्स में भेज दिया है, जिसमें उस पंचायत में कितने लोग होम आइसोलेटेड हैं, कितने लोग गंभीर हैं, कितने लोग सामान्य हैं स्वास्थ्य की दृष्टि से, कितने कार्यक्रम इस एक हफ्ते के अंदर उनके पंचायत में हुए हैं, कितने कंटेनमेंट जोन्स हैं और वो कंसर्न प्रधान या पंचायत द्वारा कितनों की निरीक्षण जो है वो की जा रही है, या फिर आ, कितने ऐसे हैं लोग जो बाहर से आए हैं, उसकी सूचना हम अब प्रधानों के माध्यम से भी वीकली फॉर्मेट पे लेना शुरू कर रहे हैं, ताकि लोकल लेवल पे जो इंफॉर्मेशन रहती है उसका आ, सही इस्तेमाल होके हम लोग कोविड की निगरानी के लिए जो है अहम कदम जो है वो उठा सकें।